Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं UPSSSC PET की exam date अब आ चुकी है। आपका एग्जाम 28 और 29 अक्टूबर को जो है वो रखा गया है, ठीक है। अब उसके बाद भी अगर आप लोग ना देख पाओ या ना पढ़ पाओ तो फिर आपकी गलती है। मैं डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवा रहा था पिछले 25 दिनों से, जबकि जब से इसके फॉर्म आए। अब मैं आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवाऊंगा। मिनिमम से मिनिमम तीन प्रैक्टिस सेट आपको पीईटी के डेली बेसिस पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए अगर आप तैयारी कर रहे हो तो बहुत ही अच्छी बात है, रेगुलर बेसिस पे करते रहें। पहला क्वेश्चन आपके सामने, पाँच ईसा पूर्व में महात्मा गांधी या सॉरी महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? आप सभी लोग जानते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन से जल्दी से बताओ। तो देखो, अगर हम बात करें पाँच ईसा पूर्व में महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी कपिलवस्तु में हुआ था। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। यह नेपाल के तेराई क्षेत्र में जो है पड़ता है, समझ रहे हैं। और उनकी मृत्यु जो है वो कुशीनगर में हुई थी। सिराज हिंद के नाम से विख्यात जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? सिराज हिंद के नाम से विख्यात जौनपुर नगर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की थी। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है? आराम से आप बता सकते हो। तो सही आंसर क्या हो जाएगा सर? लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है। रिपन के समय में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है वो समाप्त किया गया था और अठारह सौ इक्यासी में नियमित जनगणना भी जो है वो इन्हीं के कार्यकाल में शुरू की गई थी, यानी कि लॉर्ड रिपन। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। किस मुगल सम्राट के शासन के दौरान भारतीय मुगल चित्रों का उद्गम हुआ था, जल्दी से बताएं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन से, किस मुगल सम्राट के शासन के दौरान भारतीय मुगल चित्रों का उद्गम हुआ था? पता है आपको, बता चुका हूं मैं। तो सही आंसर हो जाएगा। देखो इस क्वेश्चन को थोड़ा डीपली अच्छे से पढ़ना। भारतीय मुगल चित्रों का जो उद्गम है वो मुगल शासक हुमायूं के समय में हुआ था, लेकिन चित्रकला जो है अपने बिल्कुल चरमोत्कर्ष पे थी, मतलब बहुत ज़्यादा चित्रकला जो है वो उसके कार्यकाल में जो है वो बिल्कुल अपने चरमोत्कर्ष पे थी। तो वो था जहांगीर, जिसके कार्यकाल में चित्रकला फली फूली, तो वो है जहांगीर। लेकिन उद्गम हुमायूं के काल में हुआ था, तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखना, दोनों ही क्वेश्चंस अलग हैं। सबसे पहले भारत आने वाले पुर्तगाली व्यापारी कौन थे? सिंपल क्वेश्चन से बता सकते हो।
तो चौदह सौ अंठानवे को कौन आया था सर, जल्दी से बताओ। तो सबसे पहले भारत आने वाले यूरोपीय व्यापारी कौन थे? तो पुर्तगाली थे वो। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन आया था? वास्को डी गामा कालीगढ़ बंदरगाह पर पहुंचा था, आप सभी लोग जानते हैं। उस समय के जो शासक थे जमोरिन, उन्होंने उनका स्वागत भी किया था। स्वतंत्रता का नवग्रहित तिरंगा पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन में फहराया गया? बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर, जल्दी से बताओ। तो ये लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में जो है वो फहराया गया। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। भगत सिंह निम्नलिखित में से किसके नेता थे? आराम से बता सकते हो, भगत सिंह। तो Bhagat Singh Hindustan Socialist Republican Association के नेता थे। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गांधी इरविन समझौता कब हुआ, जल्दी से बताओ। क्वेश्चन नंबर एट, आराम से बता सकते हो। तो गांधी इरविन समझौते की अगर हम बात करें तो ये हुआ था आपका 1931 में। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। कब हुआ था? 1931 में, ठीक है। क्योंकि ये भी आपको पता है कि इसे दिल्ली समझौता भी कहते हैं। ये जो गांधी इरविन समझौता है जो कि 5 मार्च 1931 को हुआ था, इसे दिल्ली समझौता के नाम से भी जाना जाता है। रॉलेट एक्ट पारित होने के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो सबसे पहले तो आप ये जानो कि रॉलेट एक्ट जो है वो कब पारित हुआ था, उस समय आप तुरंत में बता सकते हो। तो देखो आप सभी लोग जानते हैं, अगर हम रॉलेट एक्ट की बात करें 1919 में जो है वो रॉलेट एक्ट पारित हुआ था और 1916 से 1921 के बीच जो है वो चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय रहे थे। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बस ऐसे निकाला करो। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का प्रचार प्रसार किसने किया था? बढ़िया क्वेश्चन से जल्दी से बताओ। तो देखो आप सभी लोग जानते हैं कि विश्व स्तर पर थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में की गई थी। इसका जो स्थापना है मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल ऑर्कट ने की थी और भारत में इसका मुख्यालय जो है वो मद्रास में है, जो कि अठारह सौ बयासी में बनाया गया। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका। लेकिन अगर हम इसके प्रचार प्रसार की बात करें कि प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी, तो ये एनी बेसेंट ने निभाई थी। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट। सारे क्वेश्चन जितने बन सकते थे सभी एक्सप्लेन कर दिए ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना बने। अधिकांश मौसमी घटनाएं घटनाएं क्षोभ मंडल में घटित होती हैं, जिसका तापमान, तो क्षोभ मंडल का तापमान जो है वो ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ जो है वो घटता है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। क्षोभ मंडल में प्रति एक मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान जो है वो घटता है। समझ रहे हैं? यानी कि आप ये भी कह सकते हैं कि अगर प्रत्येक किलोमीटर की ऊंचाई पर जाओगे तो साढ़े छः डिग्री तापमान जो है वो कम आएगा या कम होगा। ठीक है, तो इस तरीके से भी देख सकते हो। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? लंदन जो है वो टेम्स नदी के किनारे बसा हुआ है, तो ये तो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बर्लिन जो है वो राइन नदी के किनारे बसा हुआ है, बस यही आपका गलत हो जाएगा क्योंकि बर्लिन जो है वो जर्मनी में स्थित है, जो कि स्प्री नदी के किनारे बसा हुआ है। किस नदी के किनारे? स्प्री नदी के किनारे, है ना। तो यहाँ पर आपका कौन सा दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, विश्व की सबसे बड़ी जहाजी नहर कौन सी है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि विश्व की सबसे बड़ी जहाजी नहर कौन सी है? मिस्र में सुएज नहर है। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि काला सोना किसके लिए प्रयुक्त होता है सर, जल्दी से बताओ। काला सोना, बेहतरीन क्वेश्चन से आसानी से आप बता सकते हो, जल्दी से बताओ। शब्द काले सोने का प्रयोग जो है वो किसके लिए किया जाता है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा सर, पेट्रोलियम के लिए। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, काले सोने का जो प्रयोग है वो पेट्रोलियम के लिए किया जाता है। त्रिपुरा अपने उत्तर, दक्षिण और पश्चिम में किस देश से घिरा हुआ है? त्रिपुरा यानी कि तीन तरफ से पूरा हुआ है, इसलिए तो इसको त्रिपुरा कहते हैं। तो सही आंसर हो जाएगा बांग्लादेश, क्योंकि तीनों तरफ से ये बांग्लादेश से घिरा हुआ है। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में आरंभ की गई मिड डे मील योजना हेतु किसके द्वारा प्रबंध एवं वित्तीय व्यवस्था की जाती है? तो किसके द्वारा की जाती है? मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रभावपूर्ण मांग का रोजगार सिद्धांत दिया है किसने? प्रभावपूर्ण मांग का रोजगार सिद्धांत जो है वो कीन्स ने दिया है। किसने दिया है? कीन्स ने दिया है। इस सिद्धांत के अनुसार अर्थव्यवस्था में रोजगार का स्तर कुल उत्पादन की मात्रा पर निर्भर करता है। अगर कुल उत्पादन मात्रा प्रभावपूर्ण मांग की मात्रा पर निर्भर करती है, अर्थात रोजगार की मात्रा प्रभावपूर्ण मार्ग पर प्रभावपूर्ण मार्ग पर जो है वो निर्भर करेगी। ठीक है, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट। थोड़े से देखो, ये जो टर्म्स हैं ये अर्थशास्त्र के टर्म्स हैं, तो इसको थोड़ा सा डीपली समझना होता है, लेकिन क्वेश्चंस के आंसर अगर आप याद करते चलोगे तो कई हद तक आपका काम एग्जाम में हो जाएगा। मुद्रा बाजार किसके लिए होता है? तो मुद्रा बाजार जो है वो अल्पकालिक कोष के लिए होता है। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जिसको हम मनी मार्केट कहते हैं। मूल लेखांकन समीकरण क्या है? डायरेक्ट फॉर्मूला आपको बताना है। मूल लेखांकन समीकरण जो कि संपत्ति बराबर में होता है देता प्लस इक्विटी, अर्थात मूल लेखांकन में संपत्ति का आकलन देयता तथा इक्विटी को शामिल किया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्वतंत्र भारत में पहली बार मुद्रा विमुद्रीकरण कब किया गया था? जल्दी बताओ, पहली बार की बात हो रही है।
तो डीमोनेटाइजेशन कब किया गया था? ये 1978 में हुआ था पहली बार, फर्स्ट टाइम। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, भारतीय संविधान के अनुसार अनुच्छेद 32 के तहत व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस रिट को जारी कर सकता है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट को। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुचित क्षेत्रों और जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? तो अनुच्छेद 244, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी? अनुच्छेद 75 एक, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। लोकसभा में सामान्य सदस्यों द्वारा निजी विधेयक पेश करने की सूचना अवधि क्या है? एक माह, पहला ऑप्शन करेक्ट। लास्ट क्वेश्चन देखो कि कौन सा मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की बात करता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम UPSSSC PET के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।